नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 15 मई। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। स्पुतनिक वी के दाम भारत में हुए तय। Bihar में बाढ़ की संभावना वाले 26 जिलों को किया गया अलर्ट। बीते दिन एक बार फिर से कोरोना के आए 8000 से कम मामले। इस पार्टी ने बेरोजगार युवाओं को 5000 भत्ता देने की मांग। पप्पू यादव ने ट्विटर पर साझा किया अपना दर्द। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar लौटे लाखों प्रवासी मजदूरों को सरकार देगी आर्थिक सहायता। Bihar लौटे लाखों प्रवासी मजदूरों को सरकार अब आर्थिक सहायता देने का मन बना रही है, जिसके तहत राज्य सरकार के निर्देश पर क्वारंटीन सेंटर और सामुदायिक रसोई में रहने एवं खाने वालों का निबंधन होगा। इस संबंध में विभाग ने अधिकारियों को प्रखंड स्तर पर ऑफलाइन निबंधन करने का निर्देश दिया है। इस बाबत श्रम संसाधन ने तय किया है कि भवन और सड़क निर्माण से जुड़े कामगारों का अधिक से अधिक निबंधन हो। निबंधन के लिए प्रखंड स्तर के अधिकारियों को गांव-गांव भेजा जाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, विभाग की तरफ से श्रमिकों के लिए लगभग 22 से अधिक योजनाएं हैं, जिनका लाभ प्रवासी आसानी से उठा सकते हैं। Bihar में Covid-19 के मिले 8000 से कम मामले। Bihar में lockdown के फैसले के बाद Covid-19 प्रभावितों की संख्या में कमी देखने को मिल रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर के सात हजार चार सौ चौरानवे मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या नवासी हजार पाँच सौ तिरसठ पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में एक सौ चौरानवे, अरवल में सैंतालीस, औरंगाबाद में एक सौ बावन, बांका में अट्ठाईस, बेगूसराय में दो सौ तिहत्तर, Bhagalpur में छियासी, भोजपुर में इकहत्तर, Buxar में इकसठ, दरभंगा में एक सौ पंद्रह, ईस्ट चंपारण में तीन सौ इक्कीस, Gaya में तीन सौ पचास, Gopalganj में तीन सौ सतासी, jamui में एक सौ संतावन, jehanabad में तैंतीस, kaimur में तिरपन, katihar में तीन सौ नवासी, khagaria में चौसठ, kishanganj में एक सौ अंठावन, lakhisarai में बासठ, madhepura में एक सौ संतानवे, madhubani में दो सौ बीस, munger में दो सौ इकतीस, muzaffarpur में दो सौ इक्यानवे, nalanda में दो सौ एक, shiekhpura में एक सौ पच्चीस, sheohar में बारह, sitamarhi में अड़सठ, siwanm में दो सौ दो, supaul में दो सौ अड़सठ, vaishali में एक सौ तिरानवे, West Champaran में एक सौ चौसठ मामले सामने आए। इसके साथ ही चौवन ऐसे मामलों की पुष्टि हुई है जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन उनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले 24 घंटे में चौदह हजार एक सौ इकतीस मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं, जिसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या पांच लाख चौवालीस हजार चार सौ पैंतालीस पर पहुंच गई है। Bihar के हाजीपुर में लगेगा बड़ा ऑक्सीजन प्लांट। Covid-19 के इस माहौल में ऑक्सीजन की मांग काफी ज्यादा देखने को मिल रही है और कई लोगों की जान ऑक्सीजन के कारण ही गई है, जिसके बाद से ही सरकार लगातार Bihar में ऑक्सीजन प्लांट लगाने पर जोर दे रही है। इसी क्रम में अब Bihar के हाजीपुर में बड़ा ऑक्सीजन प्लांट लगाने की तैयारी हो रही है, जिसको लेकर जर्मनी से मशीन भी लाई जा रही है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने बताया कि काफी प्रयास से यह संभव हो सका है, जिससे Bihar को ऑक्सीजन की कमी नहीं होगी। Bravo pharmaceutical limited company Hajipur के औद्योगिक क्षेत्र में ऑक्सीजन प्लांट लगाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने इसके लिए पहल की थी, जिस पर ब्रेवो फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कंपनी ने सहमति प्रदान की है।
महाराष्ट्र से muzaffarpur आने वाली ट्रेनों के परिचालन अवधि में हुआ विस्तार। कोविड 19 के माहौल में महाराष्ट्र से muzaffarpur आने वाली ट्रेनों के परिचालन अवधि में विस्तार कर दिया गया है। भारतीय रेलवे की तरफ से प्राप्त जानकारी के अनुसार मुंबई के बांद्रा स्टेशन से muzaffarpur के रास्ते बरौनी तक जाने वाली शून्य नौ शून्य नौ सात स्पेशल ट्रेन अब पंद्रह और बाईस मई को भी चलेंगी। इसके लिए बुकिंग चालू है। इच्छुक यात्री अपने लिए सीट बुक करा सकते हैं। कोविड गाइडलाइन का पालन करते हुए वो सफर कर सकते हैं। नजदीकी स्टेशनों की बात करें तो यह ट्रेन गोरखपुर, बेतिया, मोतीहारी, muzaffarpur और samastipur के रास्ते बरौनी तक जाती है। इस तरह से बरौनी से खुलकर बांद्रा तक जाने वाली ट्रेन का परिचालन भी होगा। शून्य नौ शून्य नौ आठ स्पेशल ट्रेन अठारह और पच्चीस मई को अपने गंतव्य के लिए रवाना होगी। भाजपा नेता रमाकांत पाठक और पूर्व सांसद डॉक्टर रमेंद्र कुमार यादव ने दुनिया को कहा अलविदा। भाजपा नेता रमाकांत पाठक ने भी कोविड 19 के सामने हार मान ली है, जिसके बाद ही उन्होंने बीते दिन आखिरी सांस ली। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, जिरादेई विधानसभा क्षेत्र से पूर्व विधायक आशा पाठक के पति और पूर्व भाजपा जिला अध्यक्ष रमाकांत पाठक को कोरोना पॉजिटिव होने के बाद दस दिनों पहले Patna के निजी अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया था, जहां उन्होंने आखिरी सांस ली। वहीं पूर्व सांसद डॉक्टर रमेंद्र कुमार रे यादव के गुजर जाने पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने अपनी शोक संवेदना व्यक्त की है। उन्होंने लिखा कि डॉक्टर रमेंद्र कुमार यादव एक कुशल राजनेता थे। बीएन मंडल विश्वविद्यालय के संस्थापक कुलपति, प्रख्यात शिक्षाविद और साहित्यकार थे। उनका गुजर जाना शैक्षणिक क्षेत्र में अपूर्णीय क्षति है। वहीं Bihar के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने ट्वीट कर लिखा कि madhepura से वरिष्ठ नेता पूर्व सांसद डॉक्टर रमेंद्र कुमार यादव रवि जी के निधन की खबर सुनकर आहत हूं। स्पुतनिक वी का दाम भारत में हुआ तय। डॉक्टर रेड्डीज लैबोरेटरीज ने हाल ही में भारत में वितरित किए जाने वाले स्पुतनिक वी के दाम को तय कर दिया है। डॉक्टर रेड्डीज लैबोरेटरीज ने बताया कि रूस की कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक वी की आयातित खुराक की कीमत नौ सौ अड़तालीस रुपए प्लस पाँच प्रतिशत जीएसटी यानी कि नौ सौ पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपये प्रति खुराक रखी गई है। डॉक्टर रेड्डीज लैबोरेटरीज ने एक बीएसई फाइलिंग में कहा है कि वैक्सीन के आयातित खुराक की कीमत वर्तमान में नौ सौ अड़तालीस रुपये और प्लस फाइव प्रतिशत जीएसटी रखी गई है। साथ ही स्थानीय आपूर्ति शुरू होने पर कीमत कम होने की संभावना है। आपको बता दें, स्पुतनिक वी वैक्सीन के आयातित खुराकों की पहली खेप एक मई को भारत में उतरी और तेरह मई दो हज़ार इक्कीस को केंद्रीय औषधि प्रयोगशाला कसौली में विनियामक मंजूरी मिली है। हमने की बेरोजगार युवाओं को 5000 भत्ता देने की मांग। हम प्रमुख जीतन राम मांझी ने हाल ही में मुख्यमंत्री Nitish Kumar से बेरोजगार युवाओं को 5000 भत्ता देने की मांग की है। दरअसल Bihar में 2020 में हुए विधानसभा चुनाव में घोषणा पत्र में तमाम पार्टियों ने लोगों से एक से एक वादे किए थे। किसी ने रोजगार देने की बात कही थी तो किसी ने Bihar में विकास की बात कही थी। इसी को लेकर उन्होंने बीते दिन ट्वीट जारी करते हुए कहा कि वित्तीय संकट से जूझ रहे हमारे बेरोजगार युवक युवतियों के लिए हमने चुनावी घोषणा पत्र में वादा किया था कि हमारी सरकार बनी तो उन्हें पांच हजार रुपए बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। मैं मुख्यमंत्री से अनुरोध करता हूं कि सूबे के बेरोजगार युवक युवतियों को पांच हजार रुपए बेरोजगारी भत्ता दे।
आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे मनोज बाजपेयी की। मनोज बाजपेयी नरकटियागंज के रहने वाले हैं। उन्होंने अपनी फिल्म करियर की शुरुआत गोविंद निहलानी की फिल्म दोखराल से साल उन्नीस सौ चौरानवे में की। मनोज को बॉलीवुड में पहचान फिल्म शूल से मिली। इसके बाद उन्होंने बहुत सारी फिल्में की। उन्होंने पुरस्कारों को अपने नाम किया। आपको बता दें कि मनोज बाजपेयी को राष्ट्रपति द्वारा पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। Bihar बाढ़ की संभावना वाले 26 जिलों में बाढ़ से पहले की तैयारियों में जुटी सरकार। Bihar में बाढ़ की संभावनाओं को देखते हुए 26 जिलों के लिए अलर्ट जारी कर दिया गया है। पीएचईडी विभाग द्वारा इन जिलों के ईई को बाढ़ की संभावनाओं को देखते हुए विस्तृत जानकारी दे दी गई है। इस दिशा में विभाग ने संभावित बाढ़ क्षेत्रों में शौचालय और स्वच्छता आदि की व्यवस्था की पूरी तैयारी पहले से कर लेने को कहा है, ताकि ऐसी कोई परिस्थिति आती है तो तत्काल लोगों को सभी सुविधाएं उपलब्ध कराई जा सके। विभाग के सचिव जितेंद्र श्रीवास्तव का अभियंताओं को निर्देश है कि बाढ़ की स्थिति में राहत शिविर लगाए जाने वाले स्थानों पर तमाम सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए आवश्यक सामग्री की व्यवस्था पहले से रखें, जिसके तहत Patna, आरा, Buxar, saran, siwan, Gopalganj, muzaffarpur, vaishali, पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, sitamarhi, Sheohar, Darbhanga, madhubani, samastipur, khagaria, supaul, madhepura, saharsa, katihar, purnea, Araria, kishanganj, munger, Bhagalpur, Lakhisarai में अलर्ट जारी किया गया है। Bihar के शवों की अंत्येष्टि यूपी में निर्बाध होने की कही गई बात। Buxar जिले की गंगा नदी में शवों को देखने के बाद प्रशासन से लेकर हर एक आम नागरिक की रूह कांप गई है, जिसके बाद से इस पूरे मामले की जांच पड़ताल हो रही है। वहीं इसी बीच इस तरह के आरोप आ रहे थे कि Bihar के लोगों के शव को यूपी में दाह संस्कार करने पर रोक लगा दी गई है, लेकिन यूपी के गाजीपुर जिले के जमनिया के एसडीएम घनश्याम ने इन बातों को सिरे से खारिज कर दिया है। उन्होंने यह बात कही है कि भारतीय परंपरा के अनुसार शवों की गंगा घाट पर अंत्येष्टि होती रही है, इसमें कहां से किसका शव आ रहा है इससे कोई मतलब नहीं है। भाजपा नेता और पूर्व विधायक अशोक सिंह ने कहा है कि लोगों से अपील की है कि कोविड को लेकर गंगा में उपलाते मिले शवों को लेकर दोनों प्रदेशों की सरकारें गंभीर है। Bihar के जिले में शुरू होगी महर्षि विश्वामित्र चलंत आरोग्य वाहन योजना। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने हाल ही में Bihar के Buxar जिले में Covid-19 जैसी महामारी से लोगों को घर तक प्राथमिक चिकित्सा परामर्श पहुंचाने के लिए महर्षि विश्वामित्र चलंत आरोग्य वाहन का शुभारंभ करने का ऐलान किया है, जिसके तहत यह वाहन चिकित्सा चिकित्सक आपके द्वार कार्यक्रम के तहत चलाया जाएगा, जिसकी शुरुआत आज से होने वाली है। Covid-19 के माहौल में होम आइसोलेशन गैर कोविड के लिए यह अभियान वरदान साबित हो सकता है। खबरों की माने तो फिलहाल इसे पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू किया जा रहा है। Bihar के अन्य जगह पर भी इस तरह की व्यवस्था के लिए भारत सरकार ने केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री के इस प्रस्ताव को अन्य जगह के लिए भी राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन द्वारा Bihar राज्य स्वास्थ्य समिति के प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन प्लान में डालने हेतु स्वीकृत करने का निर्देश दिया है। बीते दिन Patna Airport पर 10 फ्लाइटें रही रद्द। Covid-19 के मामले Bihar में भले ही घट रहे हों, लेकिन इन सब के बीच Bihar सरकार ने 25 मई तक lockdown का फैसला जारी किया है, जिसके कारण इसका असर विमानों के परिचालन पर भी देखने को मिल रहा है। यही कारण है कि बीते दिन 10 फ्लाइट Patna Airport पर रद्द कर दी गई थी। इन विमानों में सबसे ज्यादा दिल्ली से परिचालित किए जाने वाली थी। इसके साथ पुणे, कोलकाता, चंडीगढ़ और मुंबई से आने वाले विमान को भी शुक्रवार को रद्द किया गया। यात्रियों की माने तो विमान में यात्री कम थे। कोरोना काल में लोग सफर करने से परहेज कर रहे हैं। यही कारण है कि विमान कंपनियों भी विमानों के परिचालन को कम से कम करने पर जोर दे रही है।
एक से तेरह तारीख के बीच मास्क नहीं पहनने वालों से वसूले गए लाखों रुपए। Bihar में Covid-19 की रफ्तार तेजी से बढ़ रही है, लेकिन नासमझ लोगों की अकल ठिकाने नहीं आ रही है। अभी भी ऐसा माहौल देखने को मिल रहा है जहां लोग बिना मास्क लगाए घूमते नजर आ रहे हैं। यही वाकया Bihar में पिछले एक से तेरह तारीख के बीच में देखने को मिला, जब कुल मिलाकर पैंतालीस हजार लोगों से लगभग बीस लाख की वसूली की गई। अब तक मई महीने में गाइडलाइन का उल्लंघन करने वाले दो सौ से अधिक लोगों की गिरफ्तारी हुई है, जबकि एक सौ तीस से अधिक प्राथमिक दर्ज की गई है। इस बाबत पुलिस मुख्यालय की तरफ से बताया गया है कि सरकार की तरफ से lockdown की अवधि बढ़ा दी गई है। ऐसे में कोरोना प्रोटोकॉल तोड़ने वालों पर अभियान चलाकर कार्रवाई की जाए। इसके अलावा मास्क नहीं पहनने वालों को भी किसी सूरत में नहीं बख्शा जाए। डीएम और एसपी को राज्य सरकार ने जारी किया निर्देश। Bihar में कोरोना के माहौल के बीच राज्य सरकार ने सभी जिलों के डीएम और एसपी को निर्देश जारी कर दिया है। पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग ने इस संबंध में सभी जिलों को आदेश जारी कर दिया है। इसके तहत Bihar सरकार ने मछली, मुर्गी, मांस और अंडे के वाहनों का आवागमन बाधित न हो यह सुनिश्चित करने का आदेश जारी किया है। आपको बता दें, lockdown के आदेश के बावजूद सरकार द्वारा निर्धारित समय के अनुसार इन सारी चीजों की बिक्री पर कोई रोक नहीं है, जिसके बाद से ही सरकार ने नीचे स्तर तक के अधिकारियों को इस संबंध में दिशा निर्देश शीघ्र जारी करने की बात कही है। पशु एवं मत्स्य संसाधन मंत्री मुकेश सहनी ने कहा कि मछली, मुर्गी, मांस और अंडे आदि व्यवसाय से जुड़े लोगों को कोई दिक्कत ना हो, यह देखते हुए जिलों को निर्देश जारी किया गया है। आयुष डॉक्टरों ने हड़ताल पे जाने का फैसला लिया वापस। Covid-19 के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच Bihar के आयुष डॉक्टरों ने सरकार से नाराजगी जताते हुए होम आइसोलेशन में जाने का फैसला लिया था। हालांकि कुछ समय बाद ही इन सभी डॉक्टरों ने अपने फैसले को वापस ले लिया है। आयुष मेडिकल सर्विसेज एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर जयशंकर प्रसाद ने शुक्रवार को जारी विज्ञप्ति में हड़ताल वापस लेने की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि राज्य आयुष समिति में विशेष सचिव स्वास्थ्य विभाग अरविंदर सिंह के साथ हुई बातचीत के बाद उन्होंने आश्वासन दिया है कि तीन हजार दो सौ सत्तर चिकित्सकों की बहाली में तकनीकी कठिनाइयों को जल्द दूर किया जाएगा। बेंगलुरु के आईआईएससी में तैयार हो रही है वैक्सीन। Covid-19 के बढ़ते प्रभाव के बीच वैक्सीन की प्रक्रिया को केंद्र सरकार ने जोर शोर से बढ़ाने का आग्रह किया था, जिसके बाद अब बेंगलुरु के आईआईएससी में वैक्सीन बनाने की तैयारी हो रही है। मिली जानकारी के अनुसार इन वैक्सीन को 30 डिग्री टेम्परेचर पर रखा जा सकता है। इस बाबत राज्य के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर के सुधाकर ने गुरुवार को आईआईएससी के डायरेक्टर गोविंदन रागराजन से बातचीत के बाद इस बात की जानकारी दी है। स्वास्थ्य मंत्री ने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि जनता के स्वास्थ्य के लिहाज से यह वैक्सीन बहुत अहम होगी, क्योंकि सरकार देश भर में इसका वितरण करेगी। आपको बता दें, आईआईएससी के वैज्ञानिकों द्वारा तैयार किए गए इस ऑक्सीजन कंसंट्रेटर की क्षमता 10 एलपीएम है। अब दसवीं कक्षा तक के बच्चों को मिलेगी कैचअप कोर्स की सामग्री। Covid-19 के माहौल में छात्रों की पढ़ाई सबसे ज्यादा प्रभावित हुई है। हालांकि छात्रों की पढ़ाई को सुचारू रूप से करवाने के लिए Bihar बोर्ड की तरफ से दसवीं कक्षा तक के बच्चों को कैचअप कोर्स के माध्यम से बढ़ाने का फैसला लिया गया है। इसके साथ ही अब सरकारी स्कूलों के बच्चों के लिए तैयार डिजिटल प्लेटफॉर्म पर ई लाइब्रेरी की सुविधा दी जा सकती है, जिस पर कैचअप कोर्स से जुड़ी अध्ययन सामग्री उपलब्ध कराई जाएगी। इसको लेकर शिक्षा विभाग के सचिव संजय कुमार ने कहा कि पिछले साल कोरोना संक्रमण के कारण हुए स्कूल बंदी के कारण छात्रों को पढ़ाई में काफी बाधा हुई। इस क्षति की भरपाई के लिए विशेषज्ञ शिक्षकों की टीम की मदद से शिक्षण सामग्री तैयार की गई है। इसमें जल्द ही चैट विंडो भी चालू किया जाएगा। इसके जरिए बच्चे अपने सवाल भी पूछ पाएंगे।
बाल बाल बची vaishali एक्सप्रेस। छपरा सोनपुर रेलखंड पर बीते दिन बड़ा हादसा होते होते बच गया। मिली जानकारी के अनुसार ट्रेन के पीछे गार्ड ब्रेक में आग लग गई थी। इसकी सूचना जैसे ही स्टेशन पर पहुंची, हड़कंप मच गया। तुरंत आरपीएफ और अग्निशमन दस्ता मौके पर पहुंचे और आग पर काबू पाया गया। हालांकि हालात सामान्य होने के कुछ वक्त जरूर लगे, लेकिन करीब तीन घंटे की देरी के बाद परिचालन करीब तीन घंटे की देरी के बाद परिचालन फिर शुरू हुआ। स्टेशन मास्टर की माने तो ट्रेन दिल्ली से आ रही थी। दिघवारा स्टेशन के पास दिन में डेढ़ बजे के करीब स्टेशन मास्टर से ट्रेन के पहिए में चिंगारी निकलते देखा। आगे आने वाले दिघवारा स्टेशन को इसकी सूचना दी गई। हालांकि तब तक आग की लपटें काफी ज्यादा बढ़ गई थी। Covid-19 के माहौल में जियो ने दिया बड़ा तोहफा। Covid-19 के बढ़ते माहौल के बीच जियो ने अपने उपभोक्ताओं को बड़ा पैकेज दिया है, जिसके तहत अब उपभोक्ता आसानी से हर महीने मुफ्त में बात कर सकेंगे। जिसके तहत वैसे जियो फोन यूजर जो लॉकडाउन या अन्य वजहों के कारण मोबाइल रिचार्ज नहीं करा पा रहे हैं, उन ग्राहकों को 300 मिनट मुफ्त आउटगोइंग कॉलिंग की सुविधा दी जाएगी। 10 मिनट रोजाना के हिसाब से कंपनी प्रतिमाह 300 मिनट मुफ्त आउटगोइंग कॉलिंग की सुविधा देगी। कोरोना काल में अपनों से जुड़े रहने के लिए जियो ने यह ऐलान किया है। ऐसे में अब हर महीने जियो फोन के यूजर फ्री में बात कर सकेंगे। हालांकि इनकमिंग कॉल पहले की तरह ही फ्री रहेगा। इसके साथ ही जियो फोन की खरीद पर एक के साथ एक फ्री प्लान भी रखा गया है। पप्पू यादव ने ट्विटर पर साझा किया अपना दर्द। बत्तीस साल पुराने मामले में पप्पू यादव की गिरफ्तारी Bihar सरकार की तरफ से करवाई गई, जिसके बाद से लगातार पप्पू यादव के समर्थक सामने आकर विरोध कर रहे हैं। वहीं परिवार वाले भी विरोध करने की धमकी दे चुके हैं। इस बीच पप्पू यादव ने बीते दिन अपने ट्विटर हैंडल से डीएमसीएच की स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि कल मुझे बेहतर उपचार के नाम पर वीरपुर जेल से डीएमसीएच दरभंगा लाया गया, जहां जांच की व्यवस्था नहीं है तो निजी अस्पताल पारस हॉस्पिटल लाया गया। आखिर यह कौन सा खेल चल रहा है? madhepura में आठ सौ करोड़ में मेडिकल कॉलेज अस्पताल बना, क्या वहां भी सुविधा नहीं थी जो मौत का कुआं डीएमसीएच भेज दिया है। लालू परिवार ने योगी नीतीश पर साधा निशाना। जब से लालू प्रसाद यादव की रिहाई हुई है तब से राजनीतिक गतिविधियों में राजद परिवार की भागीदारी काफी ज्यादा बढ़ गई है। इसी बीच लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar और यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर निशाना साधा है। राजद सुप्रीमो ने कहा कि गंगा मैया की गोद में लाशों का अंबार लगना बेहद चिंताजनक, दर्दनाक और शर्मनाक है। किसकी लापरवाही से यह सब हो रहा है? यूपी Bihar के बेटे अपनी जीवनदायिनी गंगा मां को बचाओ। लालू ने यूपी और Bihar के लोगों से आह्वान किया है कि जीवनदायिनी गंगा को बचाएं। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने Bihar के मुख्यमंत्री पर हमला बोला। तेजस्वी ने कहा कि नीतीश जी, Bihar की जनता आपकी सरकारी कारस्तानियों से अनभिज्ञ नहीं है। कोरोना से जुड़े भ्रामक सूचनाओं से निपटने के लिए अब फेसबुक चलाएगा अभियान। फेसबुक जल्द ही अपने यूजर को कोरोना से संबंधित सभी भ्रामक सूचनाओं से निपटने के लिए अभियान चलाने वाला है। इस अभियान के जरिए लोगों को प्रोत्साहित किया जाएगा कि वो उन्हें मिलने वाली सूचनाओं को किसी विश्वसनीय स्रोत से जांच करें। फेसबुक ने कोरोना महामारी के दौरान अपने photo sharing social media platform Instagram और अपने खुद के प्लेटफॉर्म से दुनिया भर में Covid-19 से जुड़े एक दशमलव दो करोड़ से ज्यादा पोस्ट हटाए हैं। इनमें इस बीमारी को लेकर नुकसानदेह सूचना दी गई थी। इन योजनाओं में स्वीकृत टीके के बारे में दुष्प्रचार किया जा रहा था।
भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से महत्वपूर्ण मानी जाती है। 20 साल के बाद 2005 में कनाडा में भारत का विमान आज ही के दिन उतारा गया। आज ही के दिन बॉलीवुड अदाकारा माधुरी दीक्षित का जन्म उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। भारतीय हास्य अभिनेता जॉनी वॉकर का जन्म उन्नीस सौ तेईस में आज ही के दिन हुआ। भारत के प्रथम army commander in chief K M Cariappa ने उन्नीस सौ तिरानवे में आज ही के दिन दुनिया को अलविदा कहा था। आज ही के दिन को विश्व परिवार दिवस के रूप में मनाया जाता है। रमेश पवार बने भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कोच। बीसीसीआई की तरफ से जारी किए गए आदेश के अनुसार टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर रमेश पवार को भारतीय महिला क्रिकेट टीम का हेड कोच नियुक्त किया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, हेड कोच पद के लिए कुल मिलाकर पैंतीस आवेदन मिले थे, जिनमें से क्रिकेट एडवाइजरी कमेटी के तीन सदस्य सुलक्षणा नायक, मदन लाल और रुद्र प्रताप सिंह ने आवेदन करने वाले सभी आवेदक का इंटरव्यू किया और अंत में इन्होंने रमेश पवार के नाम पर मुहर लगाई। ज्ञात हो रमेश पवार की पहचान मुख्य तौर पर एक गेंदबाज के तौर पर रही है और वो राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करते थे। उन्होंने दो हज़ार चार से लेकर दो हज़ार सात तक टीम इंडिया का प्रतिनिधित्व किया और इस दौरान उन्होंने भारत के लिए दो टेस्ट मैच जबकि इकतीस वनडे मैच खेले हैं। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव चौदह मई को बाईस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम चौवालीस हजार आठ सौ पचास रुपए था, वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम पैंतालीस हजार आठ सौ पचास रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो सत्तर हजार पाँच सौ रुपए था। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत चौरानवे दशमलव पाँच तीन रुपए प्रति लीटर, वहीं डीजल छियासी दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है गौतम मांझी, शाह बाज आलम, गौतम पंडित, रंजीत मेहता, रानी कुमारी, सोनू सामराज ऑफिशियल, मुकेश कुमार पासवान, पवन कुमार, श्वेता रॉय, प्रदीप। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार हम प्रमुख जीतन राम मांझी की तरफ से बेरोजगार युवाओं को पांच हजार रुपए भत्ता देने की मांग सही है या नहीं? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।